हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में आपको एक Three phase indicator बनाकर दिखाने वाला हूँ। ये वीडियो फ्रेंड्स खासकर किसानों के लिए बहुत यूज़फुल है, तो इस वीडियो को फ्रेंड्स लाइक भी करें और शेयर भी करें। फ्रेंड्स, इस Three phase indicator को आप direct three phase motor starter के साथ कनेक्ट कर सकते हैं। इसमें फ्रेंड्स हमने तीन वायर कनेक्ट किए हैं जो कि हर एक फेस के साथ कनेक्ट हैं। यदि इन तीनों फेसों में से फ्रेंड्स कोई भी एक फेस मिसिंग है या फिर कहीं पे भी शॉर्ट सर्किट हो जाता है तो ये फ्रेंड्स Three phase indicator हमको लाइट की मदद से बताता है कि इनमें से कौन सा फेस मिसिंग है। यदि फ्रेंड्स तीनों फेस रहेंगे तो ये तीनों लाइट ऑन रहेंगी और जौन सा भी फेस नहीं होगा वो लाइट बंद हो जाएगी। तो आइए फ्रेंड्स वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले फ्रेंड्स आपको मार्केट से कुछ इस प्रकार का तीन सॉकेट वाला बोर्ड परचेस कर लेना है। इसके बाद फ्रेंड्स आपको लाइट indicator परचेस करना है, जिसको आपको कुछ इस प्रकार से बोर्ड के ऊपर लगा देना है। इसी प्रकार से आपको दूसरा लाइट indicator और तीसरा लाइट indicator लगाना है और इनको स्क्रूप्स की मदद से अच्छी तरह से टाइट कर देना है। इसके बाद फ्रेंड्स हमको इनकी वायरिंग करनी है, जिसके लिए मैंने एक ब्लैक कलर का वायर ले लिया है और इस वायर का इंसुलेशन हमने निकाल लिया है। फ्रेंड्स इस वायर का कनेक्शन हमको तीनों लाइट indicator के न्यूट्रल के साथ करना है और इसके बाद हमको स्क्रू ड्राइवर की मदद से इनके स्क्रूज को अच्छी तरह से टाइट भी कर देना है। अब हमको फ्रेंड्स एक रेड कलर का वायर लेना है, जिसको हमको पहले वाले लाइट indicator के साथ कनेक्ट करना है, जो कि पहले वाले फेस के साथ कनेक्ट होगा। इसके बाद फ्रेंड्स हमको एक येलो कलर का वायर लेना है, जिसको हमको दूसरे वाले लाइट indicator के साथ कनेक्ट करना है, जो कि दूसरे वाले फेस के साथ कनेक्ट होगा। इसके बाद फ्रेंड्स हमको एक ब्लू कलर का वायर लेना है, जिसको हमको तीसरे वाले लाइट indicator के साथ कनेक्ट करना है। ये फ्रेंड्स तीसरे वाले फेस के साथ कनेक्ट होगा। इस तरह से फ्रेंड्स आपको इनमें वायरिंग करनी है और इसके बाद फ्रेंड्स आपको स्क्रू ड्राइवर की मदद से इन तीनों स्क्रूज को अच्छी तरह से टाइट भी कर देना है। इसके बाद फ्रेंड्स आपको इस बोर्ड को इसके पूरे बॉक्स के ऊपर लगा देना है और स्क्रूज की मदद से अच्छी तरह से इसको टाइट भी कर देना है। अब मैं आपको फ्रेंड्स इसकी वायरिंग समझाता हूँ कि किस प्रकार आपको इसको starter के साथ कनेक्ट करना है। इसमें फ्रेंड्स आप ये जो पहला वाला वायर देख रहे हैं जो कि रेड कलर का है, इसको आपको पहले वाले फेस के साथ कनेक्ट करना है, दूसरे वाले येलो वायर को दूसरे वाले फेस के साथ कनेक्ट करना है और तीसरे वाले ब्लू वाले को तीसरे फेस के साथ कनेक्ट कर देना है। और कुछ इस प्रकार से फ्रेंड्स आपको Three phase indicator का कनेक्शन Three phase starter के साथ कर देना है। फ्रेंड्स ये पहला वाला लाइट indicator पहले वाले फेस को बताएगा। इसके बाद फ्रेंड्स जो दूसरा वाला लाइट indicator है ये दूसरे वाले फेस को बताएगा और जो तीसरा वाला लाइट indicator है ये तीसरे वाले फेस को बताएगा। यदि फ्रेंड्स इनमें से कोई सा भी फेस नहीं आता तो ये लाइट हमको बता देगी कि कौन सा फेस नहीं आ रहा। यदि तीनों फेस आएंगे तो तीनों लाइट ऑन रहेंगी, यदि जौन सा भी नहीं होगा वो लाइट नहीं जलेगी।